मानव प्रजाति एवं जनजातियाँ यानी ह्यूमन रेसेस एंड Tribes. मानव प्रजातियाँ यानी ह्यूमन रेसेस। इस अध्याय के अंतर्गत हमें मानव प्रजाति से तात्पर्य, प्रजाति का निर्धारण, उद्भव, वर्गीकरण आदि से संबंधित तथ्यों का अध्ययन करना है। इस क्रम में हम सर्वप्रथम मानव प्रजाति से क्या तात्पर्य है, नृतत्व शास्त्रियों ने इसे किस रूप में परिभाषित किया है, इसकी जानकारी प्राप्त करें। इस संदर्भ में मोटे तौर पर कहा जा सकता है कि वंशानुक्रम के द्वारा शारीरिक लक्षणों में पर्याप्त समानता रखने वाले वर्ग को प्रजाति कहते हैं। प्रख्यात नृतत्व शास्त्री हैडन के अनुसार प्रजाति शब्द वर्ग विशेष को प्रदर्शित करता है, जिसकी सामान्य विशेषताएँ आपस में समरूपता दर्शाती हैं। ये एक जैविक नस्ल है, जिसके प्राकृतिक लक्षणों का योग दूसरी प्रजाति के प्राकृतिक लक्षणों के योग से भिन्न होता है। दूसरे शब्दों में, किसी प्रजातीय वर्ग के सभी व्यक्तियों के बीच नस्लीय या जन्मजात संबंध पाए जाते हैं, जिनका कि उनके द्वारा पीढ़ी दर पीढ़ी वहन किया जाता है। गोल्डन वीजर के अनुसार एक प्रजाति मनुष्यों का उपविभाग है, जिसमें कुछ भौतिक लक्षणों की प्राकृतिक देन रहती है। इससे स्पष्ट है कि प्रजाति सामाजिक अथवा सांस्कृतिक वर्ग की नहीं, अपितु प्राकृतिक नस्ल की परिचायक होती है। विश्व के समस्त मूल निवासियों को चतुर्थ विश्व की संज्ञा दी जाती है। प्रजाति निर्धारण के संदर्भ में डॉक्टर डी एन मजुमदार का मत है, यदि व्यक्तियों के एक समूह को समान शारीरिक लक्षणों के आधार पर अन्य समूहों से पृथक पहचाना जा सके तो उस जैविकीय समूह के सदस्य कितने ही बिखरे क्यों न हों, वे एक प्रजाति हैं। पॉल बिडाल डी ला ब्लॉश के अनुसार मानव प्रजाति का निर्धारण मानव शरीर की आकृति एवं उसके शारीरिक लक्षणों के आधार पर किया जाता है। मानव प्रजाति का निर्धारण मुख्यतया दो आधारों पर किया जाता है। वे दो आधार हैं, एक बाह्य शारीरिक लक्षण एवं दो आंतरिक शारीरिक लक्षण। बाह्य शारीरिक लक्षणों में बालों की संरचना, त्वचा का रंग, मुखाकृति, नेत्रों का रंग, होठों का आकार, शरीर का कद आदि को शामिल किया जाता है। जबकि आंतरिक शारीरिक लक्षणों में कपाल हारिता, कपाल सूचकांक, नासिका सूचकांक, रक्त समूह, कंकाल संरचना आदि को शामिल किया जाता है। उदाहरण के लिए, एक काकेशियन प्रजाति। इस प्रजाति के लोग घुंघराले बाल एवं गौर वर्ण वाले होते हैं। दो, मंगोलियन प्रजाति। इस प्रजाति के लोग सीधे बाल तथा पीत वर्ण वाले होते हैं। तीन, निग्रो प्रजाति। इस प्रजाति के लोग ऊन सदृश बाल वाले तथा श्याम या कृष्ण वर्ण के होते हैं। प्रजातियों का वर्गीकरण। विश्व में मानव प्रजातियों का वर्गीकरण का प्रथम प्रयास 18वीं शताब्दी में नृतत्व विज्ञान वेत्ता वर्नियर द्वारा किया गया। तत्पश्चात लिनायत ने महाद्वीपों के आधार पर विश्व की प्रजातियों का वर्गीकरण चार भागों में किया। एसी हेडन महोदय ने केशों की संरचना के आधार पर विश्व की मानव प्रजातियों को आठ वर्गों में विभाजित किया। वे आठ वर्ग हैं। एक, निग्रो, दो, निग्रेटो, तीन, आस्ट्रेलॉयड, चार, भूमध्य सागरीय, पाँच, अल्पाइन, छः, नार्डिक, सात, अफगान, आठ, मंगोलॉयड। तदंतर अनेक नृतत्वशास्त्रियों ने मानव प्रजातियों के संदर्भ में अपने अपने वर्गीकरण प्रस्तुत किए। भारत में प्रजातियों के बारे में सर्वप्रथम वर्गीकरण हार्वर्ट रिस्ले ने द पीपल ऑफ इंडिया में प्रस्तुत किया। इन्होंने भारत की प्रजातियों को सात वर्गों में विभक्त किया, किंतु उनमें सर्वप्रथम तीन प्रजातियां मंगोल, द्रविड़ तथा इंडो आर्य भारत में निवास करती थीं। इन्हीं के मिश्रण से बाद में इंडो द्रविड़, मंगोल द्रविड़ आदि बनी। एसी हेडन ने भारतीय प्रजातियों को पांच भागों आदि द्रविड़, द्रविड़, मंगोल, इंडो आर्य तथा इंडो अल्पाइन में विभक्त किया। जे एच हट्टन ने भारत की प्रजातियों को छह भागों में विभक्त किया। वे हैं एक नीग्रेटो, दो प्रोटो आस्ट्रेलॉयड, तीन मेडिटरेनियन, चार अल्पाइन, पाँच मंगोलॉयड, छः इंडो आर्य। वीसी गुहा भारतीय समाज को निम्नलिखित छह वर्गों में विभक्त करते हैं। एक नीग्रेटो, दो प्रोटो आस्ट्रेलॉयड, तीन मंगोलॉयड, चार वेस्टर्न ब्रेकीसेफाल्स, पाँच मेडिटरेनियन, छः नार्डिक।
इनमें प्रथम तीन समूहों निग्रेटो, प्रोटो आस्ट्रोलॉयड तथा मंगोलॉयड से भारतीय प्रजातियों की उत्पत्ति मानी जाती है। भारत की प्राचीन जनजातियाँ निग्रेटो समूह से संबद्ध मानी जाती हैं। भारत के मध्य भाग की जनजातियाँ निषाद, प्रोटो आस्ट्रेलॉयड, उत्तर तथा उत्तर पूर्व की सीमांत जनजातियाँ मंगोल, किरात तथा दक्षिण भारत की जनजातियाँ मुख्यतया द्रविड़ प्रजाति समूह के अंतर्गत आती हैं। विश्व की आबादी को मुख्यतया तीन वृहत प्रजातियों के अंतर्गत विभक्त किया जाता है। एक, काकेशियन प्रजाति, दो, मंगोलियन प्रजाति, तीन, निग्रोइड प्रजाति। एक, काकेशियन प्रजाति। इस प्रजाति की गणना विश्व की सबसे वृहत प्रजाति के रूप में की जाती है। इसकी आबादी एक दशमलव पाँच अरब से अधिक है। लहरदार बाल, श्वेत या गेहुआ त्वचा वाली इस प्रजाति को कुछ विद्वान नॉर्डिक, अल्पाइन एवं भूमध्य सागरीय में विभक्त करते हैं। नॉर्डिक प्रजाति के लोग स्कैंडिनेविया यानी नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड तथा ब्रिटिश द्वीप समूह में निवास करते हैं। अल्पाइन प्रजाति के लोग मध्य यूरोप तथा पश्चिम एशिया में एवं भूमध्य सागरीय प्रजाति के लोग स्पेन, इटली, मिस्र, भारत आदि में निवास करते हैं। दो, मंगोलियन प्रजाति। पीली त्वचा, चौड़ा माथा, अधखुली आँखें वाली मंगोलॉयड प्रजाति का निवास स्थान केवल एशिया महाद्वीप है। तीन, निग्रोइड प्रजाति। ऊन जैसे घुंघराले बाल, काली त्वचा वाली निग्रोइड प्रजाति को व्हील्स तथा हाइजर जैसे विद्वान विश्व की प्रथम प्रजाति मानते हैं। इसका निवास क्षेत्र अफ्रीका महाद्वीप है। अफ्रीकन निग्रो के कई वर्ग हैं, जैसे गिनी तट के विशुद्ध निग्रो यानी true Negro, Sudan, Uganda, Zimbabwe के जंगली निग्रो, बोत्सवाना के बुशमैन, कांगो के पिग्मी आदि। उद्भव। जैविक विकास का चरमोत्कर्ष का प्रमाण सृष्टि की सर्वोत्तम संरचना मानव यानी ह्यूमन बीइंग क्रमिक विकास की परिणति है, जिसके आदिम रूप का उद्भव नवजीव कल्प के टर्शरी युग में करीब एक दशमलव एक करोड़ वर्ष पूर्व हुआ। इसकी उत्पत्ति के मूल स्थान के विषय में विद्वानों में मत वैमिन्य है। ग्रिफिथ टेलर के अनुसार मानव का उद्भव क्षेत्र मध्य एशिया है।
गैब्रो के अनुसार तिब्बत, ओसबर्न के अनुसार मंगोलिया है। कीथ, डाट, लीके आदि विद्वान अफ्रीका को मानव का आदि क्षेत्र मानते हैं। निग्रोइड तथा ऑस्ट्रेलॉयड प्रजातियों का आदि क्षेत्र पंचानन मिश्रा भारत को मानते हैं। चिंपैंजी, गोरिल्ला, ओरांग आदि जो कि प्राणी शास्त्रीय भाषा में उच्च स्तन्य प्राणी, प्राइमेट यानी कपि या बंदर हैं, को मानव का पूर्वज माना जाता है। इन्हीं से उद्विकासीय प्रक्रिया के फलस्वरूप आधुनिक मेधावी मानव यानी होमो सेपियंस का जन्म या विकास हुआ। उल्लेखनीय है कि फ्रेडरिक रेटजेल को मानव भूगोल का जनक माना जाता है। जनजातियाँ यानी Tribes. प्रजाति का अध्ययन कर लेने के बाद अब हम जनजाति के विषय में संक्षिप्त जानकारी प्राप्त करें। इस संदर्भ में भी सर्वप्रथम प्रश्न यही है कि जनजाति किसे कहते हैं। अस्तु, मोटे तौर पर कहा जा सकता है कि समुदाय में रहने वाले आदिवासी कुल के लोगों को जनजाति यानी Tribes कहते हैं। ये अत्यंत पिछड़ी दशा में जीवन यापन करते हैं। इनका निवास यानी हैबिटेट मुख्यतया पठारी, पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्रों में होता है। अर्थात जनजाति का तात्पर्य ऐसे पिछड़े मानव समूह से है जो अत्यंत पिछड़े क्षेत्रों में अपनी अति प्राचीन परंपरावादी विचारधाराओं एवं रीति रिवाजों के साथ जीवन यापन करते हैं। इन्हें आदिवासी, वन्य जाति या आदिम जाति के नाम से भी जाना जाता है। Risley, Soubert, Leakey, Sejnick, Martin, A B Thakkar जैसे नृतत्व शास्त्रियों ने इन्हें आदिवासी यानी अबोरिजिनस हट्टन ने आदिम जाति यानी प्रिमेटिव Tribes, सर्बेंस ने पर्वतीय जनजाति एवं वन्य जाति यानी hill tribes and forests tribes की संज्ञा दी है। भारतीय संविधान में इन्हें सूचीबद्ध किया गया है, इसलिए भारत में इन्हें अनुसूचित जनजाति के नाम से जाना जाता है। प्रसिद्ध समाज शास्त्री डॉक्टर जी एस घुरिये ने इन्हें तथाकथित आदिवासी यानी सो कार्ड अबोरिजिनस अथवा पिछड़े हुए हिंदू यानी बैकवर्ड हिंदुस नाम दिया तथा इनके लिए अनुसूचित जनजाति यानी शेड्यूल्ड Tribes संज्ञा प्रस्तावित किया, जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 342 के अंतर्गत स्वीकार किया गया।
महात्मा गांधी ने अनुसूचित जनजातियों के लिए गिरिजन शब्द का प्रयोग किया। भारत सहित विश्व की कुछ प्रमुख जनजातियों का विवरण संक्षेप में इस प्रकार है। एक, एस्किमो। इसकी सभी नृजातीय प्रजातियों का संबंध मंगोलॉयड प्रजाति से है। ये स्वयं को इन्यूट कहते हैं। इनका समाज पितृसत्तात्मक होता है। एस्किमो का अर्थ है कच्चा मांस खाने वाला। ये टुंडरा प्रदेश में निवास करने वाली जनजाति है। टुंडरा प्रदेश शीत प्रधान एवं हिमाच्छादित हैं, जो उत्तर में आर्कटिक महासागर के चारों ओर कनाडा, ग्रीनलैंड, लैपलैंड तथा उत्तरी साइबेरिया में फैले हुए हैं। लगभग 60 से 70 डिग्री उत्तरी अक्षांश के बीच निवास करने वाली इन जनजातियों को उत्तरी कनाडा एवं ग्रीनलैंड में एस्किमो, उत्तरी यूरोप यानी यूराल के पश्चिम में लैप्स, उत्तरी साइबेरिया यानी यूराल पर्वत के पूरब में सैमोपेड्स, तुंगू, याकूत, चकची आदि नामों से जाना जाता है। ये सभी आखेटक तथा शिकारी होते हैं। एस्किमो लोग सील मछली, वालरस नामक जल जंतु तथा कैरिबो नामक बारह सिंघे का शिकार करते हैं। शिकार के लिए हड्डी के बने भाले का प्रयोग करते हैं, जिसे हारपून कहते हैं। शिकार की शैली माउपोक एवं इतुआरपोक कहलाती है। एक छिद्र के माध्यम से सील मछली के शिकार की क्रिया माउपोक तथा दो छिद्रों के माध्यम से शिकार की शैली इतुआरपोक कहलाती है। शिकार के लिए कभी-कभी नावों का प्रयोग किया जाता है, जिसे कायक कहते हैं। परिवहन के लिए बिना पहिए की गाड़ी का प्रयोग किया जाता है, जिसे स्लेज कहते हैं। इसे कुत्ते खींचते हैं। निवास के लिए बर्फ की एकल चट्टान को काटकर गुंबदनुमा घर बनाए जाते हैं, जिसे इग्लू कहते हैं। सील मछली, व्हेल मछली, वालरस, ध्रुवीय भालू, कैरिबो का मांस आदि इनका भोजन है। इनके वस्त्र कैरिबो तथा ध्रुवीय भालू के समूर के बने होते हैं। इनमें खाद्य पदार्थों का वर्ष भर स्टॉक रखने के लिए रेनडियर का अधिक संख्या में शिकार किया जाता है। जब एक परिवार के पास 400 से 500 रेनडियर हो जाते हैं तो वो अपने आप को सुरक्षित महसूस करता है। ये सामाजिक एवं संपत्ति के भी द्योतक होते हैं। दो, खिरगीज।
ये भी मंगोल प्रजाति से संबंध रखते हैं। इसका अर्थ है चालीस पुत्रियाँ। ये मध्य एशिया के उच्च पठारी भूभाग के निवासी हैं। इनके प्रांत का नाम किर्गिजिया है। किर्गिस्तान उन्नीस सौ इक्यानवे तक तत्कालीन सोवियत संघ का एक राज्य था, किंतु आज एक पूर्ण स्वतंत्र राष्ट्र है। ये पश्चिम, दक्षिण दक्षिण पूर्व में क्रमशः फरगना, अलाई एवं तिएन शान पर्वत श्रेणियों से घिरा है। उत्तर की ओर ये साइबेरिया के मैदान से जुड़ा हुआ है। खिरगीज मूलतः पशुचारक हैं, किंतु आज ये सामूहिक कृषि फार्मों के माध्यम से स्थायी कृषि करने लगे हैं। ये पशुचारण के लिए सपरिवार मौसमी प्रवास करते हैं, अर्थात इनका मुख्य आर्थिक उद्यम पशुपालन ही है। भेड़ बकरियाँ, गाय, याक, घोड़े इनके मुख्य पशु हैं। यहाँ दो कुंभ वाले ऊँट भी पाले जाते हैं। दूध देने वाले पशुओं में गायें तथा याक मुख्य होते हैं। याक बोझा ढोने के लिए भी पाले जाते हैं। खिरगीज के वस्त्र ऊन या खाल के बने होते हैं। ये मुख्यतया ऊनी वस्त्र का प्रयोग करते हैं। इनका भोजन मुख्यतया दूध, दही, मक्खन, घी तथा मांस है। दूध को सड़ाकर खट्टी शराब बनाते हैं, जिसे कुमिस कहते हैं। त्योहारों पर घोड़े का मांस खाने का प्रचलन है। निवास के लिए अस्थायी तंबू का प्रयोग करते हैं, जिसे यूर्त कहते हैं। ये चोरी करना गौरव समझते हैं। ये ऊन, ऊनी वस्त्र, कालीन, गलीचे, कंबल, दुशाले, घोड़े आदि का विक्रय तथा आटा, चाय, नमक, माचिस, सूती वस्त्र, बंदूकें आदि का क्रय करते हैं। तीन, बद्दू एवं रुआला। ये अरब प्रायद्वीप में निवास करने वाली जनजातियाँ हैं। अरब प्रायद्वीप के दक्षिणी क्षेत्र में यमन, अदन, ओमान स्थित हैं। अरब के मध्य में नज्द पठार तथा ऊपरी हिस्से में अरब का विशाल मरुस्थल रब अल खाली स्थित है, जो लगभग निर्जन है। इसके ऊपर नेफद का मरुस्थल है, जो कि रेतीला है। नेफद के उत्तर में हमद का मरुस्थल है, जो पथरीला है। इसके उत्तर में छोटी छोटी घासों का क्षेत्र है। अरब का उत्तरी भाग जिसमें हमद एवं नेफत के मरुस्थल हैं, खाना बदोशी जीवन यानी नोमैडिक लाइफ का क्षेत्र है। इसके निवासी ऊँट पालने वालों को रूपाला कहते हैं।
ऊँटनी का दूध रूपाला लोगों का मुख्य भोजन है। ये ऊँट के अलावा भेड़, बकरी एवं घोड़े भी पालते हैं। नेफद में रहने वाले खाना बदोशों यानी नोमैड्स बद्दू कहलाते हैं। ये आवास के लिए तंबू तथा वस्त्र के रूप में लंबे चोंगे, पजामे तथा स्कार्फ का प्रयोग करते हैं। इनके तंबू बकरी के बालों से बनी हुई पट्टी से बनाए जाते हैं। चार, पिग्मी। ये मध्य अफ्रीका के पश्चिम में गैबन से पूरब में युगांडा तक रहने वाली जनजाति है। इनका विस्तार सामान्यतया तीन डिग्री उत्तरी अक्षांश से तीन डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक है। इनकी अनेक उपजातियाँ हैं, जिन्हें त्वा, बातवा, मबूती, बिंगा, गेसेरा आदि नामों से जाना जाता है। इनके समूह को आचुआ कहते हैं। फिलीपींस में रहने वाले पिग्मियों को आइता तथा न्यूगिनी के पिग्मियों को तापीरो कहते हैं। ये नेग्रीटो प्रजाति के होते हैं। ये भी चलबासी यानी नोमैडिक जीवन व्यतीत करते हैं। ये ना तो कृषि करते हैं, ना पशु पालते हैं। ये आखेटक होते हैं तथा इनका जीवन मांस और कंदमूल फल पर आधारित होता है। वस्त्र के रूप में वृक्षों की छालें या पत्तियों को कमर के नीचे पहनते हैं। पुरुष खाल भी लटका लेते हैं। निवास के लिए स्थायी बस्तियाँ नहीं बनाते हैं। इनकी अस्थायी झोपड़ियाँ मधुमक्खी के छत्ते की तरह होती हैं, जिन्हें बी हाइव कहते हैं। ये वृक्षों की टहनियों को अर्धवृत्ताकार मोड़कर उनके दोनों सिरों को ज़मीन में गाड़ देते हैं। टहनियों से बने अर्धवृत्ताकार ढांचे के ऊपरी भाग को पत्तियों से ढक दिया जाता है। इनकी झोपड़ी का व्यास दो मीटर तथा ऊंचाई डेढ़ मीटर होती है। प्रवेश द्वार लगभग 50 सेंटीमीटर ऊँचा एक छिद्रनुमा होता है, जिसमें से रेंग कर घुटनों के बल भीतर प्रवेश करते हैं। ये आखेट के लिए तीर भाले का प्रयोग करते हैं। कांगो में रहने वाले बातवा हाथी को मारने के लिए विषाक्त तीरों का प्रयोग करते हैं। इनमें मूक विनिमय प्रणाली यानी साइलेंट बार्टर सिस्टम की प्रथा पाई जाती है। पाँच, मसाई।
ये पूर्वी अफ्रीका में विक्टोरिया झील के पूरब की ओर केन्या, उत्तरी तंजानिया एवं पूर्वी युगांडा के पठारी क्षेत्र में एक डिग्री उत्तरी अक्षांश से पाँच डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य निवास करने वाली जनजाति है। ये भोजन में मुख्यतया मांस, दूध, कंद, मूल, फल का प्रयोग करते हैं। इनका पेशा पशुपालन है। पशुओं में भेड़, बकरी तथा गायें मुख्य रूप से पाली जाती हैं। गायें दूध के लिए पाली जाती हैं। इनके जीवन में गायों का विशेष महत्व है। इनके वस्त्र चमड़े के बने हुए हल्के कपड़े होते हैं। उत्सवों में औरतें तथा योद्धा नवयुवक क्रमशः लोहे के बने तार एवं चमड़े के बने आभूषणों का प्रयोग करते हैं। आवास के लिए घास फूस एवं झुरमुटों से झोपड़ी का निर्माण करते हैं। प्रत्येक पत्नी की अपनी एक झोपड़ी होती है। झोपड़ियों के समूह को क्राल कहते हैं। प्रत्येक परिवार का अपना एक क्राल होता है। एक क्राल में 20 से 50 तक झोपड़ियाँ होती हैं। सामाजिक व्यवस्था में विवाह और पशुओं तथा अन्य संपत्ति को पाने का अधिकार गोत्र पर आधारित होता है। गोत्र पिता के गोत्र पर निश्चित होता है। एक गोत्र में शादी वर्जित है। केन्या के मसाई दो बड़े गोत्रों में विभक्त हैं। एक, काले बैल के गोत्र वाले तथा दो, लाल बैल के गोत्र वाले। लड़की की शादी 25 से 30 वर्ष की अवस्था में होती है, किंतु निश्चय बचपन या जन्म के पूर्व ही हो जाता है। इनमें बहुविवाह की प्रथा प्रचलित है। 16 से 30 साल के युवकों को युद्ध के लिए रखा जाता है। इनका कर्तव्य अपने दल के लोगों तथा पशुओं की रक्षा करना होता है। मसाई लोगों का एक प्रधान धार्मिक नेता होता है, जिसे लेबन कहते हैं। ये भयानक अज्ञात शक्तियों का स्वामी होता है। पवित्र आत्मा समझा जाने वाला लेबन एनगाई नाम से प्रसिद्ध ईश्वर की पूजा करता है। छह, बुशमैन। ये एक आखेटक जनजाति है जो अफ्रीका के कालाहारी मरुस्थल में निवास करती है। इनका निवास क्षेत्र 18 से 24 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य मुख्यतया बोत्सवाना में सीमित है।
इस जनजाति की संख्या निरंतर घटती जा रही है। ये सर्वभक्षी होते हैं। फिर भी छोटे छोटे कीट इन्हें विशेष पसंद हैं। दीमक को बुशमैन का चावल कहते हैं। इनके द्वारा मेंढक, कछुए, गिलकित, छिपकली का भी खूब सेवन किया जाता है। जंगली तरबूज सामा, जिससे भोजन तथा पेय दोनों प्राप्त होते हैं, का भी सेवन किया जाता है। वस्त्र के रूप में खाल का प्रयोग किया जाता है, जो कि कमर के नीचे टांगों के मध्य भाग में लटका लिया जाता है। पुरुष एक खाल तथा औरतें दो खाल धारण करती हैं। बीजों को डोरी में बांधकर स्त्रियाँ आभूषण के रूप में धारण करती हैं। ये कभी स्नान नहीं करते, अर्थात इनका रहन सहन बड़ा गंदा होता है। निवास के लिए प्रायः गुफाओं या कम गहरे भूछिद्रों का प्रयोग करते हैं। कहीं कहीं लकड़ी और पत्तों की झोपड़ियाँ भी बनाते हैं। आखेट के औजारों में तीर कमान, भाले, लाठियाँ, चाकू, बर्छियाँ आदि का प्रयोग करते हैं। विश्व की कुछ अन्य प्रमुख जनजातियाँ जनजातियाँ, देश। Black fellow, Australia, Boro, Brazil, Vedda, Sri Lanka, Ainu, Japan, Haida, Canada, Hausa, Nigeria, Maori, New Zealand, Alwa, Nicaragua, Red Indian, USA, Lai, Myanmar, Shan, Thailand, Semang, Thailand, Sakai, Malaysia, Fula, Sudan, Fellah, मिस्र, बंटू, दक्षिणी अफ्रीका, हाका, चीन, किकुयू, केन्या। भारत की जनजातियाँ। भारत की जनजातियों को सर्वप्रथम 1935 के एक्ट में तत्पश्चात भारतीय संविधान में सूचीबद्ध किया गया। इसलिए भारत में इन्हें अनुसूचित जनजाति के नाम से जाना जाता है। यहाँ जनसंख्या के आधार पर पाँच सबसे बड़ी जनजातियाँ हैं। एक, भील, दो, गोंड, तीन, संथाल, चार, मीणा, पाँच, उरांव।
जनसंख्या की दृष्टि से सबसे छोटी जनजातियाँ हैं। एक, शोम्पेन, अंडमान निकोबार। दो, सेंटेनलीज। तीन, ग्रेट अंडमानीज। चार, जारवा। पाँच, ओंग। भारत की प्रमुख जनजातियों का क्षेत्रवार विवरण इस प्रकार है। एक, उत्तर भारत। इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, जम्मू कश्मीर की जनजातियाँ आती हैं। थारू, गद्दी, भोटिया, मोक्सा, जौनसारी, गुज्जर, कनैत, बकराल आदि। इनमें थारू उत्तर प्रदेश की तथा गुज्जर जम्मू कश्मीर की सबसे बड़ी जनजाति है। गुज्जर, भोटिया, गद्दी, बकराल, कनैत पशुचारण के लिए मौसमी प्रवास करते हैं। भोटिया मंगोल प्रजाति के वंशज हैं। इनमें अपहरण विवाह प्रचलित है। जौनसारी राजी या बनरावत, जो कि टिहरी गढ़वाल में पाई जाने वाली जनजाति है, में बहुपति प्रथा प्रचलित है। थारू, जिनका निवास स्थान मुख्यतया नैनीताल जिला है, किरात के वंशज माने जाते हैं। इनके शारीरिक लक्षण इन्हें मंगोल प्रजाति के वंशज सिद्ध करते हैं। ये दीपावली के पर्व को शोक दिवस के रूप में मनाते हैं। कृषि कार्य इनका पेशा है। मछली मारना इनका पारिवारिक कार्य है। भाभर एवं तराई क्षेत्रों में निवास करने वाली थारू जनजाति में पितृसत्तात्मक या पितृवंशीय या पितृस्थानिक पारिवारिक परंपरा पाई जाती है। ये मंत्र तंत्र, जादू टोना, भूत प्रेत में विश्वास करते हैं। दो, पूर्वोत्तर भारत। इसके अंतर्गत अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मणिपुर, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम की जनजातियाँ आती हैं। गारो, खासी, जयंतियाँ, बोडो, नागा, कुकी, चकमा, होजांग, गुरना, लिंबू, लेपचा, लुशाई आदि। इनमें बोडो उत्तरी असम की प्रमुख जनजाति है। नागा तथा कुकी धुर पूर्वी राज्य नागालैंड एवं मणिपुर की प्रमुख जनजातियाँ हैं। गारो तथा खासी मेघालय की प्रमुख जनजातियाँ हैं। खासी में मातृसत्तात्मक या मातृ स्थानिक सामाजिक प्रथा प्रचलित है, अर्थात विवाह उपरांत पति अपनी पत्नी के घर जाकर रहता है।
वहीं भावी परिवार का निवास स्थान बनता है। बच्चे अपनी माता के कुल के नाम से जाने जाते हैं। स्त्री को इस समाज में विशेष स्थान प्राप्त है। संपत्ति की अधिकारिणी स्त्री होती है। परिवार के धार्मिक कार्य एवं अनुष्ठान परिवार की सबसे छोटी पुत्री करती है। परिवार की संपत्ति का मुख्य भाग इसे ही प्राप्त होता है। लड़की का न पैदा होना बुरा माना जाता है। लड़की के न होने पर गोद लेने की प्रथा है। इस जनजाति का निवास स्थान मुख्यतया मेघालय की खासी पहाड़ी है। तीन, मध्य भारत। इसके अंतर्गत मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बिहार, गुजरात, राजस्थान की जनजातियाँ आती हैं। गोंड, भील, उरांव, संथाल, मुंडा, मीणा, खरिया आदि। इनमें भील भारत की संभवतः सबसे बड़ी जनजाति है। ये मुख्यतया मध्य प्रदेश एवं राजस्थान में निवास करती है। यह पुरातन जनजाति है। भील शब्द का उद्गम द्रविड़ भाषा के वील शब्द से हुआ है। ये कुशल धनुर्धर होते हैं। महाभारत काल में धनुर्विद्या में प्रवीण अमर यश प्राप्त प्रख्यात एकलव्य एक भील ही था। ये एक योद्धा जनजाति है। धनुर्धारी होने के कारण ये बिल्लुवर कहलाते हैं। पत्नी भीलों की सबसे प्रिय संपत्ति होती है। इनमें बहिर्विवाह यानी गिरोह के बाहर विवाह करने की प्रथा है। इनका मुख्य आर्थिक उद्यम कृषि है। इनकी भाषा भीली है। इनमें बहुविवाह स्वीकार्य है। होली, दीपावली, दशहरा प्रमुख पर्व हैं। गोंड देश की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति मानी जाती है। ये द्रविड़ वंशीय हैं। गुहा इन्हें प्रोटो आस्ट्रेलॉयड प्रजाति में रखते हैं। कुल गोंड जनसंख्या का लगभग 78 प्रतिशत भाग मध्य प्रदेश एवं छत्तीसगढ़ में संकेंद्रित है। ये द्रविड़ परिवार की गोंडी भाषा बोलते हैं। इनकी अर्थव्यवस्था कृषि एवं वन आधारित है। ये परसापन नामक कुल देवता की पूजा करते हैं। मीणा देश की जनसंख्या की दृष्टि से पाँच प्रमुख जनजातियों भील, गोंड, संथाल, उरांव, मीणा में से एक है। इन्हें राजस्थान एवं मध्य प्रदेश में अनुसूचित जनजाति के रूप में विनिर्दिष्ट किया गया है। इनका निन्यानवे दशमलव नौ नौ प्रतिशत अकेले राजस्थान में है।
राजस्थान की कुल जनजातीय जनसंख्या में उनचास प्रतिशत भाग मीणाओं का ही है, अर्थात ये राजस्थान की सबसे बड़ी जनजाति है। राजस्थान की दूसरी सबसे बड़ी जनजाति भील है। राजस्थान की कुल जनसंख्या का करीब तेरह प्रतिशत भाग जनजाति के रूप में मान्यता प्राप्त किए हुए है। यहाँ पाँच जिलों, उदयपुर, जयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा एवं सवाई माधोपुर में प्रदेश की कुल जनजातीय जनसंख्या का तिरपन प्रतिशत भाग निवास करता है। मध्य प्रदेश में मीणा की आबादी करीब 2000 है, जो विदिशा ज़िले में केंद्रित है। मीणा, मीना या मीन लोग भगवान विष्णु के अवतार मत्स्य अथवा मीनावतार से अपनी उत्पत्ति मानते हैं। ये राजपूत के अधिक निकट रहते हैं। ये शक्ति के रूप में माँ दुर्गा की पूजा करते हैं। माला जुझारू इनके एक पूर्वज हैं, जिनकी ये सौगंध खाते हैं। ये पितृवंशी संयुक्त परिवार प्रथा का पालन करते हैं। इनका मुख्य आर्थिक व्यवसाय कृषि है। उरांव भी देश की एक बड़ी जनजाति है। ये द्रविड़ वंशीय हैं। इनका मुख्य संकेंद्रण छोटा नागपुर के पठार झारखंड में है। ये कुरुख भाषा बोलते हैं। ताना भगत उरांवों का एक संप्रदाय है। ये प्रायः शाकाहारी होते हैं। भील तथा गोंड के बाद संथाल देश की तीसरी सबसे बड़ी जनजाति मानी जाती है। ये भीलों की भांति आर्य पूर्व अवधि के माने जाते हैं। इन्हें बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा तथा त्रिपुरा में अनुसूचित जनजाति के रूप में मान्यता प्राप्त है। ये संथाली भाषा बोलते हैं, जिसकी उत्पत्ति मुंडा भाषा से हुई है। इनकी अपनी ओलविकी नामक लिपि है। ये बंगाल के वीरभूमि और उड़ीसा के कटक में कृषि कार्य करते हैं। ये असम के चाय बागानों में श्रमिक का कार्य करते हैं। दक्षिण बंगाल के सूती वस्त्र मिलों और जूट मिलों में मजदूर के रूप में कार्य करते हैं। अतः ये असमी, बंगाली, उड़ीसा वासी के संपर्क में रहने के कारण बहुभाषी हो गए हैं। ये प्रकृति पूजक होते हैं। इनकी अर्थव्यवस्था कृषि आधारित है। सोहराई इनका सबसे महत्वपूर्ण पर्व है।
सिंगवोंगा यानी सूर्य इनके मुख्य कुल देवता हैं। चार, दक्षिण भारत। इसके अंतर्गत केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश की जनजातियाँ आती हैं। चेचू, कोटा, मलियन, उर्ली, डोडा, कुर्गी, नायर आदि। इनमें टोडा यानी डोडा दक्षिण भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। इसका मुख्य निवास क्षेत्र तमिलनाडु में नीलगिरी एवं उटकमंड पहाड़ी है। ये विशुद्ध शाकाहारी होते हैं। भैंस का इनकी अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण स्थान है। स्त्रियाँ टोडा समाज में आर्थिक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण मानी जाती हैं, क्योंकि ये अहर्निश गृह कार्य में रत रहती हैं। किंतु पशुओं से दुग्ध दोहन का कार्य प्रथागत रूप से पुरुषों का है। स्त्रियों के लिए ये कार्य निषिद्ध माना जाता है। कर्नाटक के कुर्ग जिला की कुर्गी जनजाति का शारीरिक सौष्ठव यानी सौंदर्य विश्व की संपूर्ण मानव प्रजाति में उत्कृष्टतम माना जाता है। उल्लेखनीय है कि भारत में अनुसूचित जनजातियों की संख्या विश्व में सर्वाधिक है। 1947 में भारत विभाजन के बाद संवैधानिक आदेश 1950 के अनुसार देश में जनजातियों की जनसंख्या एक दशमलव सात नौ करोड़ थी, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन की जनसंख्या रिपोर्ट के अनुसार बढ़कर एक दशमलव नौ एक करोड़ हो गई। ये देश की कुल आबादी का पाँच दशमलव तीन छह प्रतिशत थी। उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना के अनुसार इनकी आबादी बढ़कर छह दशमलव सात आठ करोड़ हो गई तथा 2011 की जनगणना के अनुसार इनकी आबादी बढ़कर दस करोड़ बयालीस लाख इक्यासी हजार चौंतीस हो गई है, जो कुल आबादी में इनका हिस्सा करीब आठ दशमलव छह प्रतिशत है। इनमें सर्वाधिक जनजातीय आबादी मध्य प्रदेश में एक करोड़ तिरपन लाख सोलह हजार सात सौ चौरासी, लगभग इक्कीस दशमलव एक प्रतिशत निवास करती है, जबकि सर्वाधिक प्रतिशत आबादी मिजोरम में चौरानवे दशमलव चार प्रतिशत है।
मध्य प्रदेश के बाद सर्वाधिक जनजातीय आबादी एक करोड़ पाँच लाख दस हजार दो सौ तेरह महाराष्ट्र में निवास करती है, जो प्रदेश की कुल जनसंख्या में नौ दशमलव चार प्रतिशत है। इसके बाद उड़ीसा में सर्वाधिक आबादी बसती है। उड़ीसा में इनकी जनसंख्या पंचानवे लाख नब्बे हजार सात सौ छप्पन है, जो प्रदेश की कुल आबादी का बाईस दशमलव आठ प्रतिशत है। भारत में कुछ प्रमुख जनजातियों का क्षेत्रवार विवरण। जनजाति क्षेत्र। बेदा, लद्दाख, जम्मू कश्मीर। बोम्बा, कश्मीर के पर्वतीय क्षेत्र में घुमंतु जनजाति। चांगपा, सिंधु नदी के ऊपरी भाग में। बकराल, कश्मीर में पशुपालक। हांजी, झेलम घाटी में कश्मीर में। जांस्कारी, बौद्ध धर्मावलंबी, लेह, लद्दाख, कारगिल में। शोम्पेन, ग्रेट निकोबार। इरूला, तमिलनाडु में नीलगिरी के पदीय भाग में। कुरुम्बा, धर्मपुरी जिला तमिलनाडु। डोडा या टोडा, नीलगिरी। उटकमंड पहाड़ी तमिलनाडु। हो, सिंहभूमि, झारखंड एवं मयूरभंज उड़ीसा में। हमार, मिजोरम। डाफला, अरुणाचल प्रदेश। चेचू, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना। गद्दी, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड। भोटिया या रंगलोई या तिनान, हिमाचल प्रदेश में। बिरहोर, झारखंड तथा छत्तीसगढ़। चकमा, असम, अरुणाचल, त्रिपुरा। चांग, त्वेनसांग, नागालैंड। अंगामी, कोहिमा, नागालैंड। अनल, मणिपुर। अमीन दीवी, लक्षद्वीप। अका, अंडमान।
बरडा एवं बाबछा, गुजरात। डोरली, छत्तीसगढ़। मांझी, झारखंड, बिहार। मोपला, केरल, लक्षद्वीप। मौरी, जम्मू कश्मीर। मेक, दार्जिलिंग, जलपाईगुड़ी, पश्चिम बंगाल। मिशिंग, माजुली द्वीप, असम। मिशमी, अरुणाचल, असम। मोग, त्रिपुरा। मोन, लद्दाख, कश्मीर। मुंडा, उड़ीसा, झारखंड। ओंग, दक्षिणी अंडमान। शेरपा, सिक्किम। सहरिया, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़। बरली, दादरा एवं नगर हवेली। खासी, मेघालय। कोन्याक, नागालैंड। रेबारी, राजस्थान।